हेलो दोस्तों, कैसे हो? आ, ये वाला वीडियो मैं इस इशू पर बनाना चाहता हूँ कि Pakistan ने सारे के सारे indian चैनल्स, बल्कि सारे के सारे indian content को ही ban कर दिया है। अपने रेडियो पे नहीं आ सकता, टीवी पे नहीं आ सकता, किसी भी तरीके से indian content नहीं चलाया जा सकता, या तो ये India में बना हो या indian एक्टर्स में काम कर रहे हों। इस वीडियो में मैं आपको बात करूंगा कि ऐसा क्यों हुआ, ऐसा होना चाहिए था कि नहीं चाहिए था, और ऐसा करने के पीछे पाकिस्तानी स्टेट ये किसने किया है, आर्मी ने किया है या पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने किया है, और किया है तो क्यों किया है। तो इस जो खबर है उसका बेसिक सोर्स है Dawn, Pakistani न्यूज़पेपर Dawn, जो अभी काफ़ी चर्चा में रहा था, अ, क्योंकि, अ, इसके एक, अ, इसके एक जर्नलिस्ट ने Pakistan आर्मी के खिलाफ एक स्कूप निकाल दिया था पाकिस्तानी गवर्नमेंट के कहने पर, जिस पर उस पर ban भी लगा दिया गया था, जो कि अब हटा लिया गया है। तो इस कारण ये काफ़ी विवाद में आ गया था बीच में। तो इसने कहा है कि Pakistan media regulatory authority Pemra ने सारे के सारे, ये उर्दू में इन्होंने अपना विज्ञापन, अपना जो आदेश जा, जारी किया है, रिपोर्ट Pemra, ये कहा गया है कि सारे के सारे indian content को ban कर दिया गया है क्योंकि ये एक टिट फॉर टैट मूव है, क्योंकि India में आप, अ, अ, पाकिस्तानी कलाकारों को काम नहीं करने दे रहे हैं और <clears throat> उनके चैनल को नहीं चलने दे रहे हैं, बल्कि पाकिस्तानी एक चैनल चलता है जी ज़िंदगी, उसमें जी पाकिस्तानी, अ, टीवी शो दिखाता है, उस पर भी, अ, प्रॉब्लम्स आना शुरू हो गई हैं। तो पाकिस्तानी तो कुछ चीज़ें एग्जैजरेट करके भी करते हैं, अगर आप एक करेंगे तो पाकिस्तानी दस करने की कोशिश करते हैं। उनका विश्वास ही रहता है कि एक मुसलमान दस हिंदुओं के बराबर होता है, तो इस आधार पर वो अपना काम करते हैं। तो, अ, इस आधार पर उन्होंने ये ban कर दिया है। और अब सबसे पहले समझते हैं कि ऐसा हुआ क्यों। दरअसल Pemra जो है वो पाकिस्तानी मीडिया रेगुलेट करती है, India में ऐसी कोई अथॉरिटी नहीं है, तो indian दर्शकों के लिए समझना काफ़ी कठिन है। Pemra मतलब आप समझ लीजिए कुछ भी एक टीवी के लिए सेंसर बोर्ड समझ लीजिए कि कोई भी content वहाँ से जब तक नहीं निकलता, अगर आप आर्मी के खिलाफ बोलोगे तो वो ban कर देंगे। अभी कुछ समय पहले जियो ने आर्मी को खिलाफ बोला था, आ, पाकिस्तानी चैनल जियो ने, आ, तो जियो को ban कर दिया गया था क्योंकि उसने केवल इतना बोला था कि किसी हत्या में, आ, ISI का हाथ है।
तो आप यहाँ देखेंगे ये जियो द्वारा रन एक चैनल न्यूज़पेपर है द न्यूज़ इंटरनेशनल। ये बता रहा है कि हामिद मीर की जो हत्या की साजिश हुई थी उसमें ISI का हाथ बताने पर जियो को काफ़ी दिन तक ban कर दिया था। फिर जियो ने अपनी पॉलिसी चेंज की और Najam sethi और उन जैसे एंकरों ने आर्मी की लाइन लेना शुरू कर दिया। अब आप देखेंगे पहले Najam sethi एक तरीके की भाषा बोलते थे, अब वो सीधे सीधे आर्मी का प्रोपेगेंडा बोलते हैं। इस कारण जियो को उस तरीके से निकाल दिया गया। तो Pakistan में अगर आप आर्मी के बारे में कुछ भी बोलेंगे तो उस पर ban लगा दिया जाता है। तो इस कारण से ये बात हुई थी। तो इस समय जो Pemra के हेड हैं वो हैं पूर्व जर्नलिस्ट Absar alam. Absar alam जो हैं वो पाकिस्तानी गवर्नमेंट के काफ़ी करीब हैं, इस कारण ही उनको Pemra का हेड बनाया गया है। और Pemra एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जिसमें अपॉइंटमेंट Pakistan आर्मी के पक्ष से नहीं किया गया, बल्कि गवर्नमेंट ने करवाया है ये, ताकि कुछ उनको लेवरेज मिले। तो Absar alam, आलम को Nawaz Shareef ने अपनी तरफ से बनाया है। इसलिए ये जो कदम दिख रहा है ये गवर्नमेंट की तरफ से दिख रहा है, ना कि आर्मी से। लेकिन आर्मी खुशी होगी क्योंकि आर्मी जितना भी एंटी India है उसको पसंद करती है। आ, क्यों किया है? इसलिए किया है क्योंकि आप देखेंगे कि कुछ दिनों में Nawaz Shareef के खिलाफ धांधली के इल्ज़ाम बहुत चल गए हैं, करप्शन के इल्ज़ाम बहुत चल गए हैं, उनका नाम घोटालों में आ गया था, उनके बच्चों बच्चों की प्रॉपर्टी बहुत बताई जाती है, इसलिए उनके खिलाफ धरने निकलने जा रहे हैं जिसको आर्मी का सपोर्ट बताया जा रहा है। Nawaz Shareef के बहुत क्लोज जर्नलिस्ट अगर आप देखेंगे Najam sethi जो बहुत क्लोज हो गए हैं उनके जर्नलिस्ट, वो भी इस वीडियो में ये बता रहे हैं।
ने फैसला किया।
तो Najam sethi जो उनके बहुत क्लोज जर्नलिस्ट हैं वो इस वीडियो में ये बता रहे हैं कि कैसे Pakistan आर्मी Nawaz Shareef के खिलाफ साजिश कर रही है और उनका तख्ता पलट करने की कोशिश कर रही है। तो जरा इसको देखते हैं।
था कि वो Nawaz Shareef साहब के खिलाफ एक लॉन्ग मार्च करेंगे। 92 93 की बात है, और Islamabad से करेंगे, लाहौर से करेंगे और कराची से करेंगे। और उनकी कोशिश मोहतरमा की ये थी कि किसी तरीके के साथ Nawaz Shareef साहब को डिस्टेबलाइज किया जाए। उनके लॉन्ग मार्च के पीछे गुलाम इसहाक खान जो सदर थे और और Nawaz Shareef साहब जो प्राइम मिनिस्टर थे, उनके आपस में कॉन्फ्रंटेशन या कॉन्फ्लिक्ट चल रही थी। और कहा यह जाता था कि मोहतरमा को ग्रीन लाइट प्रेसिडेंसी से आई है। अच्छा, मगर मोहतरमा ने, मोहतरमा की ये भी कोशिश थी कि किसी तरीके के साथ आर्मी को इन्वॉल्व किया जाए, बिकॉज उनके बगैर तब्दीली नहीं हो सकती ना। वो बैठा रहेंगे, प्राइम मिनिस्टर बैठा रहेगा जब तक फौज बंदूक ला के यहां नहीं रखेगी, जितना मर्जी आप कर लें। तो उस वक्त मोहतरमा की कोशिश थी कि ये ऐसी एक सिचुएशन हो जिसमें फिर फौज के ऊपर प्रेशर आए अवाम की तरफ से। तो उन्होंने कोशिश की मगर नाकाम हो गए। तो उस वक्त एक senior army general, serving army general, अब बस बात यहीं रहने दें, को मैंने पूछा कि क्या होने जा रहा है इस लॉन्ग मार्च का। तो उन्होंने कहा यारा बेनजीर जिन्हें चक्कर बंदे इकट्ठे नहीं करेगी हो सकता कुछ नहीं होना, मीनिंग कि मैस किस्म की अपराइजिंग करें ताकि हमारे लिए कोई जवाब बने, ऐसे नहीं हम कुछ कर सकते। ये जो Imran khan सारे Pakistan में दौरा कर रहे हैं और स्पेशली पंजाब में कि कह रहे हैं आ जाओ आ जाओ आ जाओ, ये बिल्कुल this is aimed at satisfaction of that demand कि भाई कुछ करके दिखाओ, हमें आपका ख्याल है कि हम हरकत में आ जाएंगे, ऐसी बात नहीं है, करके दिखाओ कुछ, वो प्रेशर लाओ, कुछ सिचुएशन क्रिएट करो, वो क्राउड्स लेके आओ, पता तो लगेगा कि अवाम आपके साथ है। पाँच दस बीस हजार बंदे ना काम नहीं जे चलना। आ, ते सो मेरा ख्याल है this is what he is trying to do, इसीलिए थोड़ा टाइम लिया उन्होंने ताकि वो लोगों को इकट्ठा करें और मोटिवेट करें फॉर अ फाइनल शोडाउन, जो कि वो ये कह रहे हैं। क्योंकि बात यह है मुनीब के इसके बाद या ये कामयाब होंगे या ये फेल होंगे, जाहिर है थर्ड थिंग।
तो यहाँ पर Najam sethi ये बताना चाह रहे हैं कि Imran khan पूरी कोशिश कर रहे हैं 30 तारीख को आर्मी के सपोर्ट से Nawaz Shareef का तख्ता उलटने की। जैसे ही वहाँ पर वॉयलेंस शुरू हो जाएगा तो Nawaz Shareef को प्रॉब्लमें आने लगेंगी और आर्मी टेक ओवर कर लेगी, जैसा कि 1977 में जुल्फ़िकार अली भुट्टो के टाइम ज़ियाउल हक ने कर लिया था। थोड़ा बहुत आर्मी पीछे से हाथ लगाती है और प्रेशर बनाती है और जैसे ही प्रॉब्लम क्रिएट होने लगती है तो फिर वहाँ चढ़ बैठती है और हटा देती है। आ, अब बात आ जाती है कि Nawaz Shareef ऐसा क्यों कर रहे हैं। Nawaz Shareef ऐसा इसलिए कर रहे हैं ताकि वो कश्मीर और India के खिलाफ बातें ज़्यादा करेंगे तो उन्हें आर्मी के सर्कल्स में बुरा नहीं समझा जाएगा और ध्यान हटेगा India की तरफ। जो पूरा का पूरा नेशन मोटिवेट होगा वो India से लड़ने के लिए होगा। इसीलिए उनने यूएनएससी में भी थोड़ा टफ India की तरफ स्टांस लिया। हालांकि उस बात का कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन वो स्टांस अपनी पर्सनल पब्लिक के लिए ज़्यादा लिया गया था। अब बात करते हैं ये होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए कि India में Pakistani content ban होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, या हमको ban लगाना चाहिए नहीं लगाना चाहिए, क्रिकेट खेलना चाहिए नहीं खेलना चाहिए। मैं पाकिस्तानी एक्टरों को पसंद नहीं करता, मेरे को पाकिस्तानी फिल्में पसंद नहीं आती, मैं पाकिस्तानी कोई सिंगर को सुनता नहीं हूँ। लेकिन मेरा पर्सनल ओपिनियन ये है और स्ट्रेटजी के रूप में यही होना चाहिए कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तानी एक्टर को अलाउ करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा Pakistan के साथ क्रिकेट खेलना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा Pakistan में अपनी फिल्में और अपना कल्चर प्रमोट करने की कोशिश करनी चाहिए। क्यों?
बेसिकली Pakistan का खुद का कोई कल्चर नहीं है, चाहे Pakistan कुछ भी कह ले। Pakistan के पास अपना कुछ नहीं है, अपनी कोई संस्कृति नहीं है, अपना कोई खान पान नहीं है, अपना कोई गाना बजाना नहीं है। जो वो गाते हैं वो हिंदुस्तानी म्यूज़िक है, जो वो खाते हैं वो नॉर्थ India का खाना है, जो वो पहनते हैं वो नॉर्थ India में पहनते हैं, जो वो बोलते हैं वो उत्तर प्रदेश की भाषा उर्दू है। तो जैसे कि वेस्ट इंग्लिश और हॉलीवुड मूवीज से अपना कल्चर प्रमोट करता है और इस कारण उसे लॉन्ग टर्म फ़ायदे होते हैं कि दूसरी जो पब्लिक है वो यूएस को दुनिया का सबसे बढ़िया राष्ट्र मानती है, उसमें जाती है, उसमें रहना पसंद करती है। ऐसे ही India को अपने आसपास के देशों में ये कोशिश करनी चाहिए और ख़ासकर Pakistan में कि वहाँ पर Bollywood का ज़्यादा से ज़्यादा प्रचार हो, ज़्यादा से ज़्यादा। ये कल्चरल इंपीरियलिज्म का एक तरीका है जो हमें प्रमोट करने की कोशिश करनी चाहिए। ऐसे ही बड़े देश आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों, आपने देखा मेरा ये वीडियो, इसमें मैंने दो मुख्य बातें बताई। पहला तो ये कि ये क्यों लगाया गया, आर्मी आर्मी ने लगाया, ये सरकार ने लगाया। मेरा कहना है ये Nawaz Shareef की सरकार ने लगाया Pemra के द्वारा, ताकि आर्मी से जो लड़ाई लड़ाई होने वाली है 10-15 दिन में Imran khan के मुखौटे के रूप में, उसको थोड़ा ठंडा किया जा सके, थोड़ा उसमें लेवरेज लिया जा सके। दूसरा, हमें ये लगाना चाहिए कि या नहीं लगाना चाहिए? मेरे हिसाब से नहीं लगाना चाहिए।
क्योंकि कल्चरल इंपीरियलिज्म स्टेट इंपीरियलिज्म का एक बहुत, स्टेट पावर का एक बहुत अभिन्न हिस्सा होता है और जब तक हम अपने कल्चर को प्रमोट नहीं करेंगे हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे, हम अपने आसपास के देशों पर वर्चस्व स्थापित नहीं कर पाएंगे। मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। इस, अ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो पर लाइक करने की कृपा करें। Make sure to like the video if you like it. Have a great day. Make sure to subscribe to my channel. Bye bye.